तेश की राजधान्य और दिलवालों के शहर दिली में हम गुड़ मॉनी करते हुए निकल पड़े ओटो से सफर की ओओ हमने स्टॉप लिया अमरितपुरी गड़ी गाउं जहां पे स्थित है इस कॉन टेंपल तो हमने प्रेम से राधे कृष्णा बोलके मंदिर में प्रवेश का नाउची समझा और ये देखिए इस तरह से हमने गेट नंबर वन से अपना प्रवेश जारी रखा तो जैसे ही हम अभी अंदर गए तो हमें बहुत ही सुन्दर यहां पे स्रुपिशन भगवान जी की मूर्तिये देखे सेसनाग पे बहुत ही सांदार का लकरीती हमें यहां पर देखने को मिली और यहां पर चार और बहुत ही शांती और यह देखे यह है इसकॉन टेंपल बहुत ही शांदार दुरुश्य टेंपल का और चार और बिल्कुल बहुत ही जादा शांदार शांती तो पहर कुछ समय के लिए मंदिर के जो दौर हैं वो बंद किये जाते हैं कुछ समय के लिए तो इसलिए हम अभी बाहर ही थोड़ी देर चायचीतर यहां पर बढ़िया में ले रहे हैं कुछ देर के पस्चात खुलेंगे बढ़िया में दौर और हम करेंगे प्रवेश अंदर की और तब तक हम इधर उदर का दुरूश्यत देख लेते हैं और उसके बाद थोड़े से हमने चायचीत तर लिए क्योंकि चायचीत तर लेना इसलिए भी अवश्चक है क्योंकि यह मैमडी के लिए बहुत ही रहता है क्योंकि हमें याद रहेगा कि तब हम यहां गए थे तो भजन सुनकर हिर्दय प्रफूलित हो उठा मतलब भजन का तान इतना तेज था कि मन का रात की हम भी थोड़ी दे नृत्ते कर लें और वहां पर भजन सुनते सुनते समय का तो जरा भी पताने लगा करीब करीब हम 12 बजे सुन रहे थे और करीब करीब 2 बजे का समय हुआ ततब पश्चाद हमें पता ही नहीं लगा कि कब 2 बज गए तो इसी तरह से हम मत्र का उचान करते हुए हरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा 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 हरे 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 करते हुए हमने फाइनली दर्शन प्रापत कर लिया और फाइनली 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 हमने अंदर में प्रवेश कर लिया है अपना स्थान ग्रहन का दूए भुष में के पच्चातिय मंदिर के दुआर अर्थात का पार नेंगे और बढ़ी आवें दुनेंगे तो काईज आप दिक कमेंट में लिख दो राधे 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 राधे, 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 राधे आदी गोड़ापार की जैकरियादार की अब हम चल रहे हैं बड़िया में अपने निवास्थान की ओर अगर आपको आज का ब्लोग पसंदा है तो लाइक करें और चैनल पर नहीं होते चैनल को करें सब्सक्राइब धन्याब